Hello everyone and welcome to defence studies. आज की थीम है minerals and mining. CAPF paper 2 के लिए ये थीम इंपॉर्टेंट है, बस आपको यूज़ करनी आनी चाहिए। अगर आपको टॉपिक आता है कि India at the rate of 75, पिचहत्तरवें जब स्वतंत्र दिवस होगा इंडिया का, तो आप इंडिया को कैसे देखना चाह रहे हो, तो उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हो कि माइनर, दिस minerals and mining जो सेक्टर है, जो आपका सेकेंडरी सेक्टर है, इसमें इतना पोटेंशियल है। एक तो ये इसमें बहुत सारे लेबर को एब्जॉर्ब कर सकता है ये minerals and माइनिंग। उसके बाद आप देखोगे इसमें एक्सपोर्ट पोटेंशियल भी है। दूसरा इसमें आप देखोगे इंडिया के एनर्जी सिक्योरिटी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तीसरा आप देखोगे जिसमें minerals और माइनिंग जब आप करते हो, बहुत सारे ऐसी जो चीज़ हैं जो एग्रीकल्चर के लिए यूज़ हो सकती है, तो एग्रीकल्चर इनपुट के लिए यूज़ हो सकता है। तो it's an, it's an, uh, circular economy, ठीक है। उसमें आप देख सकते हो हर एक चीज़ जो इसमें है आप इकोनॉमी के लिए यूज़ कर सकते हो। अगर आप बात करोगे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ऐसा नहीं कि, अ, सिर्फ, अ, बिजली पर चलती हो, उसका मतलब ये नहीं है। उसका मतलब ये है उसमें एक लिथियम आयन करके बैटरी भी यूज़ होती है, जिसमें आप लिथियम आयन एक जो आप पर्टिकुलर minerals है वो आपके पास होना चाहिए इंडिया में। क्या इंडिया में है? नहीं है। हम इंपोर्ट करते हैं उसको, हम लिथियम को इंपोर्ट करते हैं। कहाँ से? आप साउथ अमेरिका से देखोगे, आप ऑस्ट्रेलिया से देखोगे, साउथ अमेरिका की दो कंट्री हैं, अर्जेंटीना एंड बोलीविया, वहाँ से हम इसको इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये, ये हमारे पास कैपेबिलिटी होनी चाहिए। दूसरा आप देखोगे, uh, in the year 2021, in I think in December, हमने कोल क्राइसिस देखा था। उस टाइम पे कोल क्राइसिस हमने देखा था। Despite, uh, having the enough, uh, resources in India, इतना ज़्यादा पोटेंशियल होने के बाद भी कोल का हमने कोल क्राइसिस देखा। क्यों, क्या इशू था उसके पीछे, ये हमें जानना होगा। उसके बाद आप देख सकते हो कि जब दुनिया, when the world is moving towards green energy, और इंडिया अब अपना डोमेस्टिकली जो गोल, कोल, अ, प्रेजेंट है उसको ज़्यादा ही एक्सप्लोर करने की बात कर रहा है, ठीक है। तो अगर हम बात करें अवर, अ, प्रेजेंट पावर मिनिस्टर, तो उन्होंने बोला कि we will not reduce our dependence on the coal, but अगर हम देखें परसेंटेज टर्म्स में, परसेंटेज टर्म्स में उन्होंने बोला कि हम रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ करना, अ, ज़्यादा, ज़्यादा, अ, यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे, बट ये इसका मतलब ये नहीं हम कोल पे अपनी डिपेंडेंस कम कर देंगे, ठीक है। तो उन्होंने ये बोला कि जो एनर्जी का मिक्स है वो हम थोड़ा सा इंक्लाइंड कर सकते हैं रिन्यूएबल एनर्जी पे, पर इसका मतलब ये नहीं हम कोल को टोटली, अ, हम फेज आउट कर देंगे। इसको फेज देखेंगे आपको, इसको, अ, लिटिल लिटिल मतलब थोड़े थोड़े टाइम पे हम इसको फेज, अ, फेज डाउन करेंगे, ठीक है, ओके। तो ये उसका मतलब था। अब हम देखते हैं minerals and माइनिंग, क्या बेसिकली minerals and माइनिंग क्या प्रेजेंट स्टेटस है इंडिया के अंदर, किस एरिया में अगर हम देखें कि, अ, किस एरिया में इंडिया बेटर कर सकता है, कहाँ पे लैक कर रहा है। ओके, सबसे पहले हम देखते हैं स्टेटस।
अब देखते हैं स्टेटस में हम देखेंगे 2.3% ऑफ ग्रॉस वैल्यू एडिशन करता है माइनिंग सेक्टर हमारी इंडिया की अगर हम देखें जीडीपी के अंदर 2.3%। उसके बाद ही हम देखें कि एम्प्लॉयमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सेक्टर। अब reforms in mining sector will generate 55 lakh jobs, minister ने ऐसा कहा है। जब हम एक पर्टिकुलर बिल लेके आए थे लोकसभा जब ने जब mines and minerals development and regulation act जो 2020 के अंदर जब पास हुआ तो उन्होंने बोला इस अमेंडमेंट से 55 लाख जॉब यहाँ पे प्रोड्यूस हो सकती है डोमेस्टिकली इंडिया के अंदर, ठीक है। And mining set to be play bigger role in nations growth and development, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद और देखते हैं करंट स्टेटस क्या है। करंट स्टेटस की अगर हम बात करें तो till now more than 25 lakhs jobs इस सेक्टर से जनरेट हो सकी हैं, ऑर्गेनाइज और अनऑर्गेनाइज सेक्टर दोनों में। एनर्जी सिक्योरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देखोगे अगर हम देखें तो 50% ऑफ इंडियाज एनर्जी नीड कहाँ से फुलफिल होती है, कोल से, ठीक है। एनर्जी क्राइसिस हमने देखा है दिसंबर 2021 में और मार्च 2022 के अंदर due to the shortage of coal. तो एनर्जी सिक्योरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, रॉ मटेरियल की सिक्योरिटी के लिए, बेसिस फॉर पावर सेक्टर है। आप देखोगे पावर सेक्टर के अंदर 50% और 60% of India's energy need basically comes from coal sector. और एग्रीकल्चर इनपुट के लिए जैसे मैंने आपको बताया पोटेशियम और पोटाश, ये सभी चीज़ें कहाँ से आपको, ठीक है, आपको जिप्सम चाहिए होता है, आपको लाइमस्टोन चाहिए होता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो एग्रीकल्चर में आपको यूज़ कर सकते हैं, फर्टिलाइजर्स, यूरिया, ये सभी चीज़ें आप माइनिंग करके ही इनको निकालते हो, बाद में इसको रिफाइन करते हो, ठीक है। उसके बाद आप देखिए इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है इंडिया के अंदर, ठीक है, ह्यूज इंपोर्ट है। किस तरह का इंपोर्ट अगर हम देखें, कोकिंग कोल, ठीक है, कोकिंग कोल ये हाई ग्रेड का कोल होता है, कहाँ पे यूज़ होता है, स्टील इंडस्ट्रीज़ के अंदर, आयरन इंडस्ट्रीज़ के अंदर, क्योंकि वहाँ पे जो फर्नेंस है या फिर आपको जो कोल की कैलोरीफिक वैल्यू जो है बहुत ज़्यादा चाहिएगी, ठीक है। तो फर्नेंस में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होना चाहिए, तभी आप स्टील को या फिर लोहे को क्या करते हो, मेल्ट कर सकते हो। इंडिया के अंदर जो कोल प्रेजेंट है हाई ग्रेड का नहीं है, ठीक है, तो उसमें जो एश कंटेंट है आप देखोगे वो इतना ज़्यादा नहीं है, कैलोरीफिक वैल्यू इतनी अच्छी नहीं है, तो इसीलिए हमें ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट करना पड़ता है कोकिंग कोल को, ठीक है। उसके बाद हम देखिए अंडर डेवलप्ड है with respect to its enormous potential, मतलब इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा कोल प्रेजेंट है। India is one of the largest largest basically largest holder of coal in the world, second largest है मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। आप कमेंट करके बताएगा इंडिया का कौन सा रैंक है in terms of coal, this coal के स्टोरेज में in the world, this is question for you. तो इतना ज़्यादा पोटेंशियल होने के बाद भी we are under developed, coal जो हमारा सेक्टर है अंडर डेवलप्ड है, उसको एक साइंटिफिक वे से अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया गया है, ठीक है। और क्या कॉन्स्ट्रेंट है minerals and mining sector के अंदर, दूसरे कॉन्स्ट्रेंट क्या है, पहला हम देखेंगे लाइसेंसिंग रजीम। लाइसेंसिंग रजीम का मतलब है, हमने देखा है कोल स्कैम, हमने देखा है कोल स्कैम। कोल स्कैम में हुआ क्या था, इसमें फेवरेटिज्म हमने देखा, ठीक है, फेवरेटिज्म गवर्नमेंट ने या फिर गवर्नमेंट के अंदर हमने देखा है कुछ एक लोग ऐसे थे जिन्होंने एक पर्टिकुलर कंपनी को ही टेंडर दिए, ऑल्दो उस उस पर्टिकुलर कंपनी को बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं था माइनिंग के अंदर, फिर भी फिर भी उसको टेंडर दिए गए, ठीक है, हाइयर रेट्स पे। तो कोल स्कैम आप डाल सकते हो, लाइसेंस रजीम है, लेकिन अब देखोगे नया जो एक्ट आया है this mines and minerals development and regulation act, बहुत सारी चीज़ें इसमें क्या कर दी हैं, ईज ऑफ कर दी गई हैं। जैसे आप देखोगे पहले आपको कैप्टिव माइनिंग ही करनी पड़ती थी। कैप्टिव माइनिंग का मतलब है अगर आपको किसी भी एक पर्टिकुलर कंपनी को, एक्सप्लोरेशन कंपनी को एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए ही कोल का एलोकेशन होता है, कोल माइन का एलोकेशन होता है, तो उसी चीज़ के लिए उसका यूज़ करेगा। मतलब अगर उस उस पर्टिकुलर कंपनी को टेंडर दिया गया है कि आप इस स्टील इंडस्ट्री को ही कोल सप्लाई करेंगे तो उसको ही सप्लाई कर सकता है वो दूसरी चीज़ों के लिए नहीं यूज़ कर सकता। दूसरी चीज़ों के लिए मतलब अपने प्रेजेंट मतलब पर्सनल यूज़ के लिए, या फिर वो कुछ और इंडस्ट्री को भेज सके ऐसा कुछ कोल, तो ये सभी चीज़ें पहले नहीं थी। तो कैप्टिव माइनिंग को अब बैन कर दिया गया है, कैप्टिव माइनिंग को, ठीक है, तो कैप्टिव माइनिंग को बैन कर दिया गया है। अब जो इंडस्ट्री है वो दूसरी जगह भी उसको यूज़ कर सकती है, एक तो अपने पर्सनल वर्क के लिए भी, ठीक है, या फिर दूसरी कोई और डोमेस्टिक डिमांड आती है इंडिया के अंदर, एक्सपोर्ट भी कर सकती है, ये सभी चीज़ें भी हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे heavy cost of land acquisition का मतलब है आप कोई भी आ, किसी भी एरिया के अंदर जब माइनिंग करते हो वहाँ पे आपको रिहेबिलिटेट करना पड़ता है लोगों को, और उसके बाद आपको कंपनसेटरी जो अमाउंट है वो भी देना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आपको एफॉरेस्टेशन करना पड़ता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो जो जो लैंड आपने एक्वायर किया है फॉर एक्सप्लोरेशन, उसकी बहुत ज़्यादा कॉस्ट आपको देनी पड़ती है, ठीक है। और कैंपा बिल भी है, कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन मैनेजमेंट एक्ट जो है, ठीक है, उसके अंडर भी आपको लैंड एक्विजिशन की जो बहुत ज़्यादा कॉस्ट आपको देनी पड़ती है। दूसरा आप देखोगे रॉयल्टी बहुत ज़्यादा जाती है। ग्लोबल स्टैंडर्ड से देखिए तो आपको रॉयल्टी 65% इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा रॉयल्टी और टैक्स और लेवीज जो है ये बेसिकली गवर्नमेंट लगाती है इसके ऊपर। 65% आप देखोगे बहुत ही बहुत ही ज़्यादा नंबर है ग्लोबल स्टैंडर्ड से। इंफ्रास्ट्रक्चर की इनएडिक्वेसी है, आप ब्लास्टिंग देखोगे एक एरिया के अंदर ब्लास्टिंग ढंग से नहीं होती, साइंटिफिकली ब्लास्टिंग नहीं होती। आप देखोगे इंडिया के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट केस था, आप देखोगे rat hole mining, rat hole mining. तो कमेंट करके बताना रैट होल माइनिंग किस पार्ट में होती है इंडिया के। तो रैट होल माइनिंग जैसे आप देखोगे वहाँ पे फिजिकली लोग उसके अंदर घुस जाते हैं और बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर उसके अंदर नहीं लगाते, तो कई बार वो जो माइन माइंस है वो कोलैप्स हो जाती हैं और लोग उसके अंदर ही दब के वहीं पे मर जाते हैं, ठीक है। तो ये एक हमारे लिए प्रॉब्लम है, इंफ्रास्ट्रक्चर इनएडिक्वेसी है। उसके बाद देखिए workforce productivity and skilling challenge. Workforce productivity का अगर हम देखें, क्योंकि हम टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं करते तो प्रोडक्टिविटी वैसे डिक्रीज होनी है। दूसरा, हम सेफ्टी गियर्स का यूज़ नहीं करते। जब सेफ्टी गियर्स का यूज़ नहीं करोगे आप आप मास्क मास्क का यूज़ नहीं करोगे तो वहाँ पे जब आप देखोगे जो माइनिंग करते हुए क्या होता है, जो पार्टिकुलेट मैटर है वो इनहेल करते हैं लेबर, जब लेबर उसको इनहेल करते हैं तो वो जो पर्टिकुलर आप देखोगे पार्टिकुलेट मैटर जो कोल से ही निकलते हैं जब ब्लास्टिंग आप करते हो तो वो उन लेबर के फेफड़ों में, ठीक है, लंग्स के अंदर जमा होना शुरू कर देता है। तो over the period of time क्या है, उनको कैंसर हो जाता है। तो कैंसर हो जाता है तो वीक पड़ते हैं, तो उनकी प्रोडक्टिविटी ऑटोमेटिकली क्या होगी, डिक्रीज होगी। दूसरा स्किलिंग चैलेंज, ठीक है, तो ब्लास्टिंग ऐसा नहीं है या फिर माइनिंग ऐसा नहीं है कि वो अनस्किलफुल वर्क है, वो बहुत स्किलफुल वर्क है। आपको हर एक चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि एनवायरनमेंट को भी अफेक्ट ना हो, ठीक है, उस एरिया में भी कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, वेस्टफुल माइनिंग ना हो, ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ती है। ओके, तो जो आपने अमेंडमेंट की जो मैंने बात की मिनरल लॉ अमेंडमेंट एक्ट के अंदर आप देखोगे ट्रांसफ़र और क्लियरेंस और approval of the prior lessee to the new lessee, ये सभी चीज़ें करने की जरूरत नहीं है। Continuity of the mining operation, ये सभी चीज़ें इसके अंदर है, ठीक है। अब वे फॉरवर्ड देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। वे फॉरवर्ड में देखोगे हम प्राइवेट पार्टिसिपेशन की बात इसमें हो रही है, तो facilitate private participation in exploration, that is important. Without private participation हम इसमें ज़्यादा कुछ अचीव नहीं कर पाएंगे। रीज़न बीइंग हम देखते हैं कि गवर्नमेंट का काम होता है टू गवर्न, ठीक है, एक फैसिलिटेटर का काम होता है गवर्नमेंट का। अब ये गवर्नमेंट खुद ही, मतलब कोल इंडिया लिमिटेड अगर खुद ही हर एक माइन को एक्सप्लोर करेगी तो उनके पास इतनी कैपेबिलिटी नहीं, इतनी कैपेसिटी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है उनके पास इतना। तो प्राइवेट सेक्टर का इसमें आना बहुत ज़रूरी है। प्राइवेट सेक्टर में मतलब एफडीआई आनी चाहिए माइनिंग के अंदर, ठीक है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आनी चाहिए, तभी इस एरिया को अच्छे से एक्सप्लोर किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे single window time bound environment clearance. इसका मतलब है एक परिवेश प्लेटफॉर्म है ministry of environment forest and climate change के अंडर। आप देखोगे परिवेश एक प्लेटफॉर्म है, परिवेश एक एक्रोनिम है जिसका फुल फॉर्म है proactive responsive facilitation by interactive and virtuous environmental single window hub. इसका मतलब है अगर आपको किसी एरिया के अंदर माइनिंग करनी है, माइनिंग करनी है तो आपको लैंड एक्विजिशन करना पड़ेगा, दूसरा आपको एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेनी पड़ेगी, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो आप सिंगल इस प्लेटफॉर्म पे जाके आपको सभी चीज़ें वहीं से अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। 180 डेज़ के अंदर आपको अप्रूवल मिल जाएगा, आपको ग्रांट मिल जाएगी एक्सप्लोरेशन की, permission in the forested area, ठीक है, लैंड फॉरेस्ट ऑफिसर आपको परमिशन दे सकता है। उसके बाद compensatory afforestation on degraded government forest land, तो कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन भी आपको करने की ज़रूरत है। इसका मतलब जितने पेड़ आप गिराएंगे उससे 10 गुना ज़्यादा आपको पेड़ लगाने पड़ेंगे, ठीक है, गवर्नमेंट लैंड के ऊपर, ठीक है, फॉरेस्टेड लैंड या फिर रिजर्व लैंड के अंडर, फॉरेस्ट के अंडर। उसके बाद देखते हैं boosting minor minerals through relaxed licensing regime. देखिए माइनर minerals होते हैं मतलब जो लोकली अवेलेबल होते हैं, जिसको ऐसा नहीं है कि वो बहुत ही स्ट्रेटजिक हैं वो minerals. माइनर minerals की बात करें तो लाइमस्टोन हो गया, ऐसे छोटे छोटे जो minerals हो गए, ठीक है, दे आर माइनर minerals. उसको एक्सप्लोर करने के लिए कोई लाइसेंसिंग राज नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये ये ऐसे minerals हैं जो कि ट्राइबल्स या फिर फार्मर्स जो लैंड ओनर्स हैं, अगर उनके खेत में प्रेजेंट है, उनके उस एरिया, उनकी लैंड में जो ट्रेडिशनल लैंड है फिर कम्युनिटी लैंड है, उनको खुद ब खुद वो क्या कर सके, एक्सप्लोर कर सके with the help of और by the permission of local government, ठीक है। वहाँ पे जो पंचायत होगी, ग्राम सभा होगी, तो सबकी रजामंदी से वो उस पर्टिकुलर minerals को एक्सप्लोर कर सके, यूज़ कर सके। उसके बाद देखिए डेटा, तो डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आप बोलते हो data is the new oil, तो डेटा के हिसाब से अगर आप पर्टिकुलर एक एरिया को आप आप मैप करोगे, ठीक है, उसको अच्छे से मैप करोगे, आपको पता चलेगा कि इस एरिया के अंदर ये पर्टिकुलर minerals प्रेजेंट है, ये minerals प्रेजेंट है, तो उस हिसाब से उसकी माइनिंग हो सकती है। तो जीआईएस बेस्ड मॉनिटरिंग होनी चाहिए उस एरिया की, that is very important. Other measures क्या ले सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था इंडिया के अंदर हम देखेंगे कोल का हम इंपोर्ट करते हैं ज़्यादा, despite being the I think second largest second largest holder of coal in the world. तो हम इंपोर्ट क्यों करते हैं? क्योंकि इंपोर्ट सस्ता पड़ता है हमें। हम डोमेस्टिकली किसी चीज़ को अगर हम डोमेस्टिकली हम किसी चीज़ को अगर हम देखें तो अगर हम कोल सपोज कोल माइंस कहाँ पे है, झारखंड के अंदर, और आप देखोगे सोर्स रीजन या फिर थर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है, suppose in Delhi, suppose in Haryana, suppose in Punjab, suppose in Himachal Pradesh, यहाँ पे क्या है थर्मल पावर प्लांट। तो झारखंड से यहाँ तक आने में आपको कितना किलोमीटर पड़ेगा, इन एंड अराउंड आप देखोगे हज़ार से चौदह सौ किलोमीटर आपको यहाँ से पड़ सकता है, ठीक है। तो इतना इतनी लंबी दूरी जब आप देखोगे, इसकी जो फ्राइट कॉस्ट है, जो रेलवे जो कॉस्ट लेता है इसकी ट्रांसपोर्ट कॉस्ट, वो बहुत ज़्यादा है। रादर अगर आप इसको देखोगे, आप डायरेक्टली अगर आप ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट कर रहे हो तो आपको इतना ज़्यादा कॉस्ट उसकी नहीं पड़ती है, ठीक है। तो इसका यही मतलब है, to due to lower conveyance cost हम इंपोर्ट करते हैं, तो कन्वेयंस कॉस्ट इंपोर्ट की कम आती है। तो इसमें हम देखें the price of Coal India Limited coal is considerably lower than imported coal, ठीक है। प्राइस कम है कोल इंडिया लिमिटेड जो एक्सप्लोर करती है इंपोर्टेड कोल से, but at the same time जो गवर्नमेंट उस पर टैक्स लगाती है और जो उसका रेल फ्राइट कॉरिडोर का जो उसका पर्टिकुलरली ट्रांसपोर्ट कॉस्ट उसको देनी पड़ती है रेलवे मिनिस्ट्री को, बहुत ज़्यादा है, जिससे हम देखेंगे इंपोर्ट करना फिर सस्ता पड़ता है, ठीक है, rather than procuring the coal from the domestic sources. तो इसीलिए इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है। उसके बाद आप देखोगे रेशनलाइज टैक्सेशन रॉयल्टी जो कि 40% है, बहुत ज़्यादा हम टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, रॉयल्टी ले रहे हैं। उसके बाद आप देखिए mining engineering, this engineering college होनी चाहिए, जिससे हम क्या कर सकते हैं, स्किल डेवलपमेंट कर सकते हैं। बेसिकली टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन हम कर सकते हैं, कटिंग एज टेक्नोलॉजी, जिससे हम क्या कर सकें, एनवायरनमेंट डैमेज कम हो सके, सेफ्टी गियर्स उनको प्रोवाइड कर सके लेबर्स को, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर सके। दूसरा हम देखेंगे स्ट्रेटेजिक एक्विजिशन ऑफ माइंस, कुछ एक माइंस हम स्ट्रेटेजिकली एक्वायर कर सकते हैं दूसरे देश के अंदर। हम देखेंगे रशिया के अंदर हमने काम किया है, रशिया के अंदर हम देखेंगे ईस्टर्न जो ईस्टर्न जो आप देखोगे कोस्ट पे रशिया की, वहाँ हमने कुछ कुछ एक ऐसी पर्टिकुलर एरिया है जहाँ पे हमने एक्वायर किया है with the help of Coal India Limited. तो वहाँ से हम कोकिंग कोल को क्या करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे। क्यों? हम देखते हैं ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, रशिया, इन्होंने कोल को यूज़ करना कुछ हद तक, काफ़ी हद तक बंद कर दिया, इन्होंने फेज डाउन कर दिया उसको, ठीक है। तो बेसिकली फेज आउट भी कर दिया काफ़ी जगह पे। यूरोप में अगर हम बात करें, ऑस्ट्रेलिया में अगर बात करें, they basically move towards clean energy, renewable energy या फिर न्यूक्लियर एनर्जी। तो यहाँ पे कोल का कंजम्पशन बहुत कम है और उनके पास कोल बहुत ज़्यादा है, इनके पास इतना ज़्यादा रिसोर्स है, मतलब ये सौ साल तक भी ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। बाकी इनकी इकोनॉमी को, इनकी और कोई अच्छी खासी इकोनॉमी है नहीं। रशिया को आपको बताया टोटली मिलिट्री के ऊपर है, मिलिट्री हार्डवेयर ये क्या कर सकते हैं, या defence हार्डवेयर ये एक्सपोर्ट करते हैं। ऑस्ट्रेलिया में आप देखोगे, ऑस्ट्रेलिया की और इंडिया की इकोनॉमी, इंडिया की economy is way better than Australian economy और कैनेडियन, ठीक है। तो कंपैरेटिवली तो ये सभी चीज़ें इनके पास मतलब बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज है, तो नेचुरल रिसोर्सेज से ही अपनी इकोनॉमी क्या करना चाहते हैं, रन करना चाहते हैं। तो इंडिया क्या कर सकता है, स्ट्रेटेजिकली ये सभी माइंस वहाँ पे एक्वायर कर सकता है, ठीक है। जैसे हमने बात की इलेक्ट्रिक व्हीकल की, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल को रन करने के लिए आपको बैटरी चाहिए। बैटरी में आप क्या डालोगे, लिथियम आयन, और लिथियम आयन इंडिया में प्रेजेंट बहुत लिमिटेड अमाउंट में है, तो इसीलिए आप अर्जेंटीना और बोलीविया और ऑस्ट्रेलिया के अंदर जाके आप उन माइन की लीज ले सकते हो, उन माइंस की लीज ले सकते हो, वहाँ पे एक्सप्लोरेशन कर सकते हो। That is very important, that is very important for our India's energy security और mass transport systems, okay, clean energy, इन सभी चीज़ों के लिए इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप देखो जीरो वेस्ट माइनिंग का मतलब है, जब हम माइनिंग करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें वेस्ट होती है, पानी, फॉरेस्ट, वाइल्ड एनिमल्स, ये सभी इनका प्रिस्टीन जो एनवायरनमेंट है ये डिस्ट्रॉय होता है, तो हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ऐसी साइंटिफिक क्या सोच सकते हैं हम, ऐसा कुछ टेक्नोलॉजी का हम डेवलपमेंट करें, ठीक है, कुछ एक ऐसी टेक्नोलॉजी हम डेवलप करें ताकि ये वेस्टेज कम हो सके, ठीक है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बेसिकली इतना ही था। अगर हम इसमें देखें तो अगर आपको लगे कोई और इम्पोर्टेंट टॉपिक हमें डिस्कस करना चाहिए, प्लीज़ कमेंट डाउन, आप उसको कमेंट भी कर सकते हो। और एक और इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट ये है, अनाउंसमेंट इज, इज़ नया बैच जो है वो लॉन्च होने वाला है, ठीक है, पच्चीस दिसंबर से नया बैच आपका बेसिकली लॉन्च होने वाला है। That is very important. If you guys are interested you can enroll in this course. इस कोर्स में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे आप देखोगे रिकॉर्डेड लेक्चर्स है, थर्टी प्लस वीडियो रिकॉर्डेड लेक्चर्स है। जब पेपर टू में आप देखोगे इसमें हर एक चीज़ों मतलब दो दो घंटे के एक एक लेक्चर है। आप इसमें देखोगे हर एक theme wise internal security, polity, Indian polity, plus environment, plus disaster management, plus Indian economy, Indian society, women issues, सभी चीज़ों को इसमें डिस्कस किया गया। आर्गूमेंट राइटिंग कैसे कर सकते हो, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन, रिपोर्ट राइटिंग कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो हर एक चीज़ इसके अंदर है। ग्रामर्स की वीडियो भी हमने प्रोवाइड की है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें रिकॉर्डेड वीडियोज़ के अंदर मिलेंगे, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का डिस्कशन है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। किसी भी टॉपिक टॉपर से आप पूछ लेना, अगर उनके पास चांस मिले अगर उनको दो महीने में तैयारी करनी है तो what they will do, previous year question they will do. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का आपका वेटेज रहना चाहिए सेवेंटी परसेंट, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे फोकस करना चाहिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे फोकस करने से आपको क्या फ़ायदा होगा, आप तो एक तो यूपीएससी की पर्टिकुलर साइकोलॉजी समझेंगे, आप अपनी ओरिएंटेशन डेवलप करेंगे, क्या यूपीएससी के हिसाब से आपको सोचना चाहिए, अप्रोच आपकी डेवलप होगी। तो जब तक आपकी अप्रोच ओरिएंटेशन नहीं डेवलप होगी, किस हिसाब से आपको उस टॉपिक पे सोचना है, तब तक आप एक बहुत अच्छा स्कोर नहीं कर सकते। तो इसीलिए I will I would advise you previous year question कहीं से भी आपको मिलते हैं, ठीक है, कहीं से भी आपको मिलते हैं, आप उसको प्रिपेयर करिए। यहाँ पे हम ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन आपके लिए लेके आएंगे। दो हज़ार नौ से दो हज़ार बाईस तक जितने भी टॉपिक हैं आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपसे ही पूछेंगे कि आप इसके बारे में क्या सोचते हो, इंट्रोडक्शन में आप क्या लिखना चाहते हो, कंक्लूजन में क्या लिखना चाहते हो, फिर हम आपको गलती बताएंगे, नहीं ये नहीं लिखा जा सकता, यहाँ पे हम उसको ऑन द स्पॉट आपको करेक्ट करेंगे, ठीक है। इससे आपकी एक जो थिंकिंग है वो स्ट्रीमलाइन हो सकेगी। अगर आपके पास स्ट्रीमलाइन थिंकिंग है तो आप पेपर टाइम पे कंप्लीट कर सकते हो। अगर आपकी थिंकिंग स्ट्रीमलाइन नहीं है तो आप पेपर को अच्छी तरह से कंप्लीट नहीं कर पाओगे, बाद में आपको ये प्रॉब्लम्स आएंगी। फिर आप बोलोगे आप ऑफ द ट्रैक चले गए, आप टेंजेंट पे चले गए, आप ढंग से नहीं लिख पाए, ठीक है, जो आपको पता था वो नहीं लिख पाए, आप कुछ इरेलीवेंट चीज़ें उसमें लिख के आगे। तो ये जो प्रैक्टिस है ब्रेनस्टॉर्मिंग की, एक दिन में नहीं आती, दो दिन में नहीं आती, पंद्रह दिन में, एक महीने में नहीं आती। तो it will be it will be around thirty to forty classes, बहुत ज़्यादा क्लासेस होंगी इसके अंदर प्रीवियस और ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन के अंदर, जिसमें आपको इतनी क्लासेस लेने के बाद कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो इतना अच्छा platform nobody is giving you, this is the first time in the CAPF history जहां पे आपको लाइव ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन मिलेगा। Nobody will give you live brainstorming session. मैं आपको बोलता हूं कि आप एसे राइटिंग कहीं पे भी, सिविल सर्विस का कोई भी एसे हो, please bring to us, will discuss on the spot. कोई भी ऐसा आपको लगता है कि CAPF में आया हुआ है और आप डिस्कस करना चाहते हैं, will discuss on the spot, ठीक है, आपके साथ डिस्कस करेंगे। Nobody is discussing, main चीज़ें डिस्कस नहीं कर रहा, इन्फॉर्मेशन बर्डन हो रहा है हर एक जगह से। तो please think about your future. छः सात महीने हैं आपके पास और जनवरी और फरवरी तक आपको पेपर टू कंप्लीट करना, उसके बाद मेनली आपका जो फोकस रहेगा पेपर वन पे रहना चाहिए, ठीक है। So this is all in this video. और एक लास्ट चीज़ जो मैं इसमें बोल रहा हूँ कि एक स्पेशल डाउट क्लियरिंग सेशन भी होगा हर एक संडे को, जब जो भी आपके डाउट होंगे पेपर वन से रिलेटेड, पेपर टू से रिलेटेड, ग्रामर से रिलेटेड, किसी भी चीज़ से related, you can discuss here, ठीक है। कोई पर्सनल प्रॉब्लम है वो भी हम सुनने के लिए तैयार है, मेंटरिंग के लिए, ठीक है, काउंसलिंग के लिए, हर एक चीज़ पॉसिबल है, ठीक है। सो थैंक यू एवरीवन. कोई और आपका कोई डाउट हो प्लीज़ कॉन्टैक्ट अस, आप कमेंट कर सकते हो और you can also comment also call on this number eight nine three zero nine one nine four nine one, ठीक है। आप इस पर WhatsApp भी कर सकते हैं किसी डाउट के लिए और पर्सनल कॉल भी कर सकते हैं। So thank you, thank you for watching.